नमस्कार, मैं advocate.mukesh bagdiya। मैंने एक वीडियो बनाया था खेती के संबंध में कि अगर आप कोई काश्तकार हैं और आपने कोई खेती की जमीन है जो राजस्थान काश्तकारी एक्ट उसके ऊपर लागू हो रहा है, तो ऐसी दशा में आप जो एसडीएम होता है उसके समक्ष धारा दो सौ इक्यावन ए के तहत, जो, जो कि राजस्थान काश्तकारी अधिनियम की थी, के तहत आप एसडीएम को आवेदन कर सकते हैं। ऐसी दशा में आपको एसडीएम रास्ता दिलवाएगा। तो इस वीडियो पे मुझे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए। पहला क्वेश्चन ये था कि क्या ऐसे प्रोविजन सभी स्टेट्स में लागू हैं। दूसरा क्वेश्चन ये था कि हमें कहां-कहां पर आवेदन करना चाहिए। मैं आज इस वीडियो में दोनों क्वेश्चनों पर ही विस्तार से बात करूंगा। और यदि आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप उस वीडियो को भी अवश्य देखें, और यदि आप उस वीडियो को देख रहे हैं तो आप इस वीडियो को अवश्य देखें, क्योंकि ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ये वीडियो उस वीडियो के बेस पे बना रहा हूँ। देखिए, सबसे पहले आप ये जान लें कि प्रत्येक राज्य में काश्तकारी एक्ट लागू है। हालांकि जो राजस्थान है उसमें राजस्थान एक्ट है, बिहार में बिहार एक्ट है, उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश है, और यदि एमपी है तो एमपी टेनेंसी एक्ट है यानी काश्तकारी अधिनियम है, गुजरात है तो गुजरात टेनेंसी एक्ट है, और यदि महाराष्ट्र है तो महाराष्ट्र टेनेंसी एक्ट है। जो भी राज्य हैं देश के, उन सब राज्यों में अलग-अलग तरह से अलग-अलग राज्यों ने अपने-अपने हिसाब से काश्तकारी एक्ट बना रखे हैं, और लगभग सब काश्तकारी एक्ट में ऐसे प्रोविजन है, उनके तहत आप एक खेत से दूसरे खेत में जाने के लिए रास्ते की मांग कर सकते हैं। आपको ऐसा आवेदन एसडीएम के समक्ष करना होता है। जो भी एसडीएम के समक्ष आपने आवेदन किया है, उस आवेदन के बाद यदि आपको उस दूसरे खेत के मालिक से एसडीएम रास्ता उपलब्ध करवा देता है, तो ऐसी दशा में एसडीएम आपको डीएलसी रेट के हिसाब से पैसे जमा करने के लिए कह सकता है, बोल सकता है। ऐसा आदेश में यानी जो जजमेंट होता है उसमें सीधे तौर पर उल्लेख भी किया जा सकता है। दूसरी चीज मैं आपको ये बता दूं कि जो एसडीएम के समक्ष जो एप्लीकेशन जो अपन ने पेश की है दो सौ इक्यावन ए जो राजस्थान टेनेंसी एक्ट था, और ऐसे ही प्रोविजन अन्य स्टेट में भी है, तो ऐसा आवेदन एक दावे के तौर पर किया जाता है। इसमें डिसाइड किया जाता है कि ऐसी पार्टी को वाकई में रास्ते की आवश्यकता है या नहीं है। यदि रास्ते की आवश्यकता है तो ही ऐसी दशा में रास्ता उपलब्ध करवाया जाता है। यदि रास्ते की आवश्यकता नहीं है तो ऐसी दशा में ऐसी पार्टीज को रास्ता उपलब्ध नहीं करवाया जाता है। तो मैं आपको ये बता दूं कि जैसे ही आप एसडीएम कोर्ट के समक्ष कोई दावा पेश करते हैं रास्ते के संबंध में, तो ऐसी दशा में पहले उसमें इन ग्राउंड्स का उल्लेख करें कि ये ग्राउंड्स मेरे पास हैं, इस वजह से मुझे रास्ते की आवश्यकता है, मेरे पास अन्य कोई रास्ता नहीं है, मैं कहीं और से या किसी और के खेत से नहीं आ सकता। और सबसे प्रमुख बात मुझे कमेंट के माध्यम से यह भी पूछा गया कि हमें रास्ता किस ओर से दिलाया जाएगा, किस खेत से दिलाया जाएगा। आपको उस खेत से रास्ता दिलाया जाएगा जिस खेत से जमीन कम जाती हो रास्ते में। यानी कि यदि आपका खेत रोड से एक किलोमीटर है और यदि किसी व्यक्ति की भूमि 800 मीटर जा रही है, तो ऐसी दशा में यदि किसी की एक किलोमीटर भूमि जा रही है और किसी की 800 मीटर, तो 800 मीटर वाले के खेत से रास्ता दिलाया जाएगा। यानी जो कम रास्ता दूरी तय करनी पड़े आपको, जिसके लिए कम भुगतान करना पड़े, उस व्यक्ति के खेत से आपको रास्ता उपलब्ध करवाया जाएगा। अब हम बात करते हैं जो कमेंट में मुझे पूछा गया है, और सब लोगों ने लगभग मुझे जो भी कमेंट किए हैं, फोन किए हैं, मेल्स किए हैं, उनमें एक ही क्वेश्चन सामने रहा कि हमें आवेदन कहां कहां करना चाहिए। तो देखिए, मैं आपको ये बता दूं कि जो जमीन का मालिक होता है, जो काश्तकारी एक्ट है उसमें जमीन का मालिक बना रखा है तहसीलदार को। तो यदि कोई आपका रास्ता बंद कर रहा है तो ऐसी दशा में आप तहसीलदार के समक्ष आवेदन करें। वकील की आपको कोई आवश्यकता भी नहीं है, यदि आप चाहते हैं तो वकील से एप्लीकेशन लिखा सकते हैं।
महज एक प्रार्थना पत्र आपको पेश करना है कि श्रीमान हम ऐसे रास्ते को 20 वर्ष 25 वर्ष या हमारे पूर्वजों से यूज करते आ रहे हैं और इस रास्ते को वर्तमान में इस व्यक्ति द्वारा बंद कर दिया जा रहा है, जिसकी वजह से हमारी जो कृषि है वो प्रभावित हो रही है, हम अपने खेत तक जा नहीं पा रहे हैं। तो ऐसी दशा में लगभग क्या होता है कि तहसीलदार उस मामले की जांच के लिए पटवारी को निर्देशित करता है, पटवारी उस मामले में जांच करता है और यदि तहसीलदार की आवश्यकता होती है तो तहसीलदार भी उस स्थान पर जाता है, उस रास्ते को खुलवाने के प्रयास करता है। लगभग तहसीलदार द्वारा ऐसे रास्तों को खुलवा दिया जाता है जो रास्ते बंद कर दिए जाते हैं। तो आप ये जान लें कि यदि आपके पूर्वज या आप उस रास्ते का यूज कर रहे हैं, जो कोई भी रास्ता कैसा भी हो, कहीं से भी आता हो, कितनी ही दूरी हो, यदि आप काफी वर्षों से यूज कर रहे हैं, पूर्वजों के टाइम से आपका वो रास्ता यूज आ रहा है खेत में आने जाने के लिए, तो ऐसी दशा में आपका ये राइट भी है, जो भारतीय जो एसमेंट अधिकार है यानी सुखाधिकार अधिकार है, वो भी आप उत्पन्न हो जाता है ऑटोमेटिकली। और जो तहसीलदार होता है उसको भी ये पावर है कि उस रास्ते को खुलवा दीजिए, कोई उस रास्ते को बंद करता है तो ऐसी दशा में तहसीलदार को इस संबंध में काफी महत्वपूर्ण पावर दी गई है। तहसीलदार डायरेक्टली जाता है, पुलिस बल का यूज भी कर सकता है। अगर तहसीलदार को ये आवश्यकता महसूस होती है कि रास्ते को खुलवाने के लिए पुलिस बल की आवश्यकता है, तो ऐसी दशा में जो तहसीलदार होता है वो तहसीलदार क्षेत्राधिकार रखने वाले पुलिस थाने के बादशाह अधिकारी को भी इस संबंध में अवगत कराता है और उसकी जो भी जाब्ता होती है ऐसा बादशाह अधिकारी जो जाब्ता उपलब्ध कराता है। ऐसी दशा में तहसीलदार सारी प्रोटेक्शन लेकर ऐसे रास्ते को खुलवा सकता है। ऐसे पावर है तहसीलदार के पास। तो आप बेफिक्र होकर तहसीलदार के पास चले जाए। यदि तहसीलदार की यहाँ से कार्रवाई नहीं होती तो ऐसी दशा में आप दो सौ इक्यावन ए का फायदा लें और आप एसडीएम कोर्ट में आवेदन कर सकते हैं। देखिए, जो पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया कि दो सौ इक्यावन ए जो है उसके लिए आप रास्ते के लिए मांग कर सकते हैं उस धारा के तहत जो राजस्थान टेनेंसी एक्ट की है, और सब जो भी मतलब अदर स्टेट है उनमें भी ये प्रोविजंस हैं। तो आप इसके साथ ये भी जान लें कि यदि आपके पास पहले से कोई रास्ता नहीं है, आपने कोई भी रास्ता यूज नहीं किया है, आपकी खेती बंजर पड़ी थी और अब आप रास्ते का यूज करना चाहते हैं, तो ऐसी दशा में भी आप दो सौ इक्यावन के तहत जा सकते हैं और एसडीएम कोर्ट के समक्ष दावा पेश कर सकते हैं। आप कोई वकील को चुने और दावा पेश कर दे। जो उस वीडियो में मेरे से जो भी कमेंट के माध्यम से सवाल पूछे गए, मैंने लगभग उन सभी सवालों के जवाब इस वीडियो में दे दिए। यानी कि आप ये जान लें कि यदि आपका कोई रास्ता रोकता है तो ऐसी दशा में आप तहसीलदार के पास जा सकते हैं, क्योंकि तहसीलदार भूमि का मालिक होता है। आप तहसीलदार को अवगत करा सकते हैं, तहसीलदार अपने पटवारी कानूनगो के माध्यम से उस मामले में रिपोर्ट मंगवाता है और तहसीलदार को यदि लगता है कि इसे रास्ते को खोलने की आवश्यकता है तो तहसीलदार रास्ते को खुलवा देता है। यदि तहसीलदार की ओर से कोई कार्रवाई नहीं की जाती है तो ऐसी दशा में आप एसडीएम के यहाँ भी जा सकते हैं। एसडीएम को साधारण एक एप्लीकेशन भी दे सकते हैं। जरूरी नहीं है कि आप दो सौ इक्यावन के तहत दावा ही पेश करें यदि आपका रास्ता रोका गया है तो ऐसी दशा में। इसके साथ साथ आप क्रिमिनल प्रोसीडिंग भी कर सकते हैं, एक सौ सात सोलह में उनको पाबंद भी करवा सकते हैं रास्ता बंद नहीं करने के लिए, भविष्य में ऐसा ना हो इसके लिए। और यदि आप तहसीलदार के समक्ष इस संबंध में दावा करना चाहते हैं तो आप दावा भी कर सकते हैं। तो एक सबसे महत्वपूर्ण सवाल मेरे से यह भी पूछा गया है कि जब हम तहसीलदार को कोई कंप्लेन करेंगे या शिकायत करेंगे रास्ते के संबंध में, तो क्या ऐसी दशा में कार्रवाई की जाएगी? देखिए, मैं आपको बता देता हूं कि कार्रवाई करना या न करना तहसीलदार के विवेक के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन जनरली जब भी तहसीलदार को कोई आवेदन किया जाता है तो ऐसी दशा में तहसीलदार द्वारा कार्रवाई की जाती है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपने जो भी सवाल खेत के रास्ते के लिए पूछा था मैं उनके जवाब देकर आपको संतुष्ट कर पाया हूँ।
यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, ताकि ऐसे लोगों तक भी ये वीडियो पहुंचे जिन्हें कानून की जानकारी की आवश्यकता है। और यदि रास्ते के संबंध में इन सवालों से अलग जिनके जवाब मैंने आज इस वीडियो में दिए हैं, कोई भी आपके द्वारा क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो ऐसी दशा में मैं कोशिश करूंगा कि आपके उन सवालों का भी मैं वीडियो के माध्यम से जवाब दूं।